हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने फ़ोन में जो है time lapse camera setting को कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। जैसे कि आप देख रहे हैं हमारे पास यहाँ है oppo का फ़ोन, आप देख सकते हैं oppo a31, इस तरीके का आइकन आपको दिख जाएगा। तो आपको ऊपर स्क्रॉल करना है, आप यहाँ बहुत सारे और ऑप्शन देख सकते हैं इस तरीके से। तो अगर आपको जो है अपने फ़ोन में time lapse camera setting को जानना चाहते हैं कि हम कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो आपको यहाँ सेटिंग क्या सॉरी आपको यहाँ पर कैमरा के आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आप यहाँ पर इस तरीके का आइकन देख सकते हैं। यहाँ पर इस तरीके का आइकन दिख जाएगा आपको। अलग-अलग आइकन का अलग-अलग वर्क होता है, अलग-अलग काम होता है, यानी कि आप जानते ही हैं ये पहले से। तो उसके बाद अगर आप ये जानना चाहते हैं कि हम time lapse camera setting को जो है कैसे हम लोग यूज़ कर सकते हैं, तो आपको यहाँ पर जाना है मोर के ऑप्शन पर। यहाँ पर time lapse का ऑप्शन दिखेगा, आपको क्लिक करना है। time lapse के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको जो है एक वीडियो बनानी है इस तरीके से। आप कुछ भी बना लेंगे जैसे मैं बना रही हूँ। उसके बाद सेव कर लेंगे अपनी वीडियो को। उसके बाद सेव करने के बाद जब आप अपनी वीडियो को चला कर देखेंगे तो जो आप देख रहे हैं आपकी वीडियो जो है बहुत जल्दी जल्दी चल रही है। तो इस तरीके से जब भी आप time lapse camera setting में वीडियो को बनाएंगे तो आपकी वीडियो की स्पीड जो है खुद से ऑटोमेटिकली फास्ट हो जाएगी इस तरीके से। तो उम्मीद है फ्रेंड आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और अगर आप कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।